गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करेंगे FanCode Oman D twenty series के जो अगला मुकाबला आज होगा KHW versus BOB के बीच में। इस वीडियो के अंदर मैं पूरी डिटेल से बात करूंगा दोस्तों। दोनों ही टीमों ने अभी तक जितने भी मैचेस खेले हैं इस सीरीज के, पहला मुकाबला जो कि KHW ने छः मैचेस खेला है, इसमें तीन मैचेस में वन कराया दोस्तों और तीन मैच लॉस करते हुए आए हैं। मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा प्लेयर इसमें ऐसे हैं जो लगातार ओपन करा है, कौन से प्लेयर फर्स्ट राउंड पे खेल रहे हैं, सारे प्लेयर्स का बैटिंग ऑर्डर मैं आपको इस वीडियो के अंदर स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। साथ ही साथ आपको बताएंगे दोस्तों कौन से बॉलर इस मैच में कंप्लीट आपको चार ओवर तक गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे, किसे अपने टीम में आप कैप्टनसी के लिए ले सकते हो, किसे वाइस कैप्टनसी के लिए ट्राई करना सही रहेगा, सारी डिटेल्स मैं आपको इस वीडियो के अंदर प्रोवाइड करने वाला हूँ। बस भाइयों आपको क्या करना है, इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक कंप्लीट वॉच करना है ताकि इस वीडियो के अंदर जितनी भी इंपॉर्टेंट जानकारी है आपको मिल पाए और आप एक बेहतरीन टीम बना पाओ। लेकिन जितने भी हमारे नए मेंबर जुड़े हैं दोस्तों इस वीडियो के थ्रू हमारे इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, उनसे रिक्वेस्ट है कि इस मैच का अगर आप फाइनल टीम पाना चाहते हो लाइनअप के बाद तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप को एक बार ज़रूर ज्वाइन कर लेना। इस वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स पहला कमेंट में हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको मिल जाएगा, आप आसानी से क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हो। चलिए मैच के बारे में बात करते हैं फ्रेंड्स। ये जो मैच है Al Emirate cricket ground Oman cricket में ये मुकाबला होगा। जैसे कि आपको पता होगा कि ओमन डी ट्वेंटी सीरीज के सारे मैचेस इसी ग्राउंड पे हो रहे हैं। यहाँ का अगर आप पिच कंडीशन देखोगे तो दोस्तों बल्लेबाजों और गेंदबाज दोनों ही डिपार्टमेंट को अभी तक इक्वल सपोर्ट देखने को मिला है इस ग्राउंड पे। बाकी डेढ़ सौ के आसपास आपको एवरेज स्कोर देखने को मिल सकता है। KHW के टीम ने अभी तक इस टूर्नामेंट के छः मैचेस खेल चुके हैं, जिसमें से तीन मैचेस में वन कर गया है और तीन मैच लॉस किया है, जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में कहा था। लेकिन BOB की जो टीम है चार मैच में एक ही मैचेस में यहाँ पे वन करा है और तीन मैच लॉस करते हुए आए हैं। इससे एक चीज़ तो साफ जाहिर होता है दोस्तों कि KHW की जो टीम है काफ़ी मजबूत स्थिति में है और BOB की टीम के मुकाबले थोड़ा ज़्यादा जीतने के चांसेस रहेंगे आज के मैच में। बाकी KHW के जो टीम है फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको अमर कलीम खेलते हुए नजर आएंगे, जो कि टीम के कैप्टन है, लीड करते हैं, बहुत अच्छे प्लेयर है। पूरे इस टूर्नामेंट में अगर आप देखते हैं तो दो सौ अट्ठारह रन बना के छः विकेट अपने नाम किए हैं। बैटिंग ऑर्डर अगर आप देखेंगे सेकेंड राउंड पे खेलेंगे, बहुत अच्छे प्लेयर है, आप इनको कैप्टनसी के लिए भी ट्राई कर सकते हैं क्योंकि प्लेयर जो है ना बहुत ही शानदार है। बाकी इनका रिकॉर्ड उतना कुछ खास नहीं है दोस्तों। यहाँ पे मुजफ्फर को इनको आप ड्रॉप करते हुए जा सकते हैं, दो ही मैचेस खेला है, दोनों मैच में देख सकते हैं रिकॉर्ड। अर्जुन धीमान को ले सकते हैं दोस्तों, ये पूरे सीरीज में देखोगे चौदह रन बना के अभी तक छह विकेट इन्होंने अपने नाम किए हैं, बहुत अच्छे प्लेयर है जो गेंदबाजी के रूप में देखो ना तो ये चार ओवर कंप्लीट आपको गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे। तो एज ए बॉलर इनको आप ट्राई कर सकते हो इस टीम की तरफ से। आमिर अली बेस्ट रहेंगे दोस्तों, टीम के तीन नंबर पर बल्लेबाजी करते हैं, गेंदबाजी भी करेंगे, एक सौ एक रन बना के एक विकेट निकाला, ये अच्छे प्लेयर इनको अपने टीम में आप रख सकते हैं। शिन नोवाक की बात किया जाए एक सौ चौवन रन स्कोर कराया टीम के फर्स्ट राउंड पे खेलेंगे तो इनको अपने टीम में आप ले सकते हैं। दानिश मोहम्मद जो कि पूरे सीरीज में अगर आप देखते हैं तो छप्पन रन बना के सात विकेट अपने नाम किए दोस्तों, टीम का मिडल का बल्लेबाज है, प्लस तीन से चार ओवर गेंदबाजी भी करेंगे तो इनको अपने टीम में आप ले सकते हैं।
बाकी यहाँ पे सजिद अहमद के बारे में बात किया जाए, इनका रिकॉर्ड उतना कुछ खास है नहीं, अभी तक देखोगे एक ही मैच में इनको विकेट मिला है, बाकी के सारे मैच में ये फ्लॉप रहे हैं, तो इनको अपने टीम में आप ड्रॉप कर सकते हैं। मुजाहिर राजा जो कि ग्यारह विकेट अपने नाम के दोस्तों, टीम के चार ओवर कंप्लीट गेंदबाजी करेंगे, टीम के मेन गेंदबाज है, एज ए बॉलर इनको अपने टीम में आप सिलेक्ट कर सकते हो। बाकी जिसन सिद्दीकी की बात किया जाए तो 185 रन बना के एक विकेट निकाले हैं, टीम के टॉप ऑर्डर का बैट्समैन है, इनको अपने टीम में आप ट्राई कर सकते हैं। जो गेंदबाजी देखा जाए तो ओपन करते हुए दिखेंगे, मेरे हिसाब से बेस्ट प्लेयर आप ले सकते हैं। बाकी रुबेल का रिकॉर्ड देखोगे तो उतना कुछ खास है नहीं, एक ही मैच में इनको विकेट मिला है, आप इनको ड्रॉप कर सकते हैं। यहाँ पे अफजल खान की बात की जाए, इनका भी रिकॉर्ड कुछ खास नहीं दोस्तों। बाकी यहाँ पे देखोगे इनके बारे में तो पूरी सीरीज में फोर्टी रन स्कोर करा है, इनको आप ड्रॉप कर सकते हैं। जेप्ट के बारे में बात करेंगे दोस्तों, दो विकेट पहले मैच में, फिर एक विकेट, फिर फ्लॉप रहे थे, तीन विकेट अभी तक निकाले हैं पूरे सीरीज में। बाकी इन दोनों का रिकॉर्ड उतना कुछ खास है नहीं, तो आप ड्रॉप करते हुए ईजी जा सकते हैं। तो ये अगर आप देखेंगे दोस्तों KHW का रिकॉर्ड, तो बैटिंग ऑर्डर आपको ऑलमोस्ट सेम देखने को मिलेगा, ज़्यादा कुछ यहाँ पे कॉम्प्लिकेटेड मैच है नहीं दोस्तों, तो आप यहाँ पे इजी सिलेक्ट कर सकते हो अपनी टीम में इस टीम की तरफ से प्लेयर। बाकी BOB की बात करते हैं तो यहाँ पे पृथ्वी मची जो आपको टीम के कैप्टनसी के लिए खेलते हुए नजर आएंगी, पूरे सीरीज में इन्होंने 47 रन स्कोर करा है, इनको अपनी टीम में आप ट्राई कर सकते हो, अच्छे प्लेयर है। अब्दुल रऊफ की बारे में बात करेंगे दोस्तों, 155 रन स्कोर कराया, टीम के फर्स्ट रन का बल्लेबाज है, ये आपके लिए बेस्ट पिक रहेगा, विकेट कीपिंग में खेलते हुए नजर आएंगे, मेरे हिसाब से ये अच्छे प्लेयर है, एज ए विकेट कीपर आप इनको ले सकते हैं। अजय के बारे में बात करेंगे तो 64 रन बना के पांच विकेट अपने नाम किए हैं, टीम के टॉप ऑर्डर का बैट्समैन है, प्लस गेंदबाजी करते हैं, तो इनको अपनी टीम में ले सकते हैं दोस्तों। आसिफ खान जो कि 65 रन स्कोर करा है, इनका रिकॉर्ड मुझे उतना कुछ खास नहीं लग रहा है। शुफियान महमूद की बात करेंगे तो 32 रन बना के पांच विकेट अपने नाम किए हैं दोस्तों, ये टीम के मेन गेंदबाज है, चार ओवर तक गेंदबाजी करते हैं, आप इनको एज ए बॉलर ले सकते हैं दोस्तों, जो टीम के कंप्लीट चार ओवर गेंदबाजी प्लस टीम के सेकेंड डाउन पे बल्लेबाजी भी करते हुए दिख जाएंगे। इन दोनों का रिकॉर्ड कुछ खास नहीं। देखो यहाँ पे अगर अदनान सुलेरी खेलेंगे ना तो याद रखना दो मैच में काफ़ी बढ़िया इन्होंने खेला है और बैटिंग आपको टॉप ऑर्डर पे खेलते हुए दिख जाएंगे, खेलने के कम चांस है, अभी मान के चलते हैं कि इनको ड्रॉप करेंगे, अगर खेलेंगे लाइनअप में अगर ये रहेगा तो इस बंदे को याद रखना गेम चेंजर प्लेयर हो सकता है। मेहदी हसन की बात करेंगे तो बारह रन बना के एक विकेट निकाला, इनका रिकॉर्ड कुछ खास नहीं, आप ड्रॉप कर सकते हैं। फवाद अली जो कि 41 रन स्कोर करते हुए तीन विकेट निकाले, ये भी टीम के मेन गेंदबाज है, एज ए बॉलर उनको अपनी टीम में आप ले सकते हैं। बिलाल शाह ने पांच विकेट निकाला है दोस्तों अभी तक पूरे सीरीज में, ये भी टीम के चार ओवर कंप्लीट गेंदबाजी करेंगे। बाकी इन दोनों का रिकॉर्ड आप देख सकते हैं। शाहबाज शाह जो कि एक ही मैच खेला था, तीन ओवर गेंदबाजी करते हुए एक विकेट इनको मिला है और सईद का रिकॉर्ड कुछ खास नहीं, तो इनको आप ड्रॉप कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये जो डिटेल्स आप देख रहे हैं दोनों टीमों का जो रिकॉर्ड आप देख रहे हो, जो बैटिंग ऑर्डर आप देख रहे हैं, ऑलमोस्ट सेम बैटिंग ऑर्डर आपको इस मैच में भी देखने को मिलेगा। उम्मीद करता हूं भाइयों आपको बैटिंग ऑर्डर का नॉलेज आ गया होगा। तो मेरे भाइयों वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना, क्योंकि मैं पूरी मेहनत से आपके लिए सारे प्लेयर्स का डिटेल्स निकाल के लाते रहता हूं, वीडियो के थ्रू आपको हेल्प करते रहता हूं दोस्तों। तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट ज़रूर करना। और जितने भी हमारे नए मेंबर हैं दोस्तों, इस मैच का अगर फाइनल टीम पाना चाहते हो तो लाइनअप के बाद तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप को एक बार ज़रूर ज्वाइन कर लेना, जिस वीडियो के नीचे लिंक आपको मिल जाएगा। बाकी मैंने सारे प्लेयर्स को देखते हुए बिफोर लाइनअप आपके लिए एक टीम तैयार किया है, डेमो टीम तैयार किया है, तो चलिए उस टीम की ओर आगे बढ़ते हैं।
शुरुआत करेंगे भाइयों सबसे पहले विकेट कीपर से। यहाँ पे ए रफ को मैंने कहा था एजी कि आप बीओबी को बीओबी के टीम की तरफ से आप इनको ट्राई कर सकते हैं, ये आपके लिए बेस्ट पिक रहेगा, तो इनको मैं अपने टीम में ट्राई कर रहा हूँ। बैटिंग की बात करेंगे, तीन बैट्समैन को मैंने लिया हुआ है। जिसन सिद्दीकी जो कि KHW के टीम की तरफ से आपको एज ए बैट्समैन टीम के टॉप ऑर्डर में बल्लेबाजी करते हुए दिखेंगे। एस नवक का भी रिकॉर्ड मुझे काफ़ी शानदार लगा है, मैंने आपको पहले कहा था ट्राई कर सकते हो। देखो एस अम यहाँ पे अमीर अली जो है ना, ये KHW के टीम की तरफ से ये एक अच्छा पिक रहेगा, अगर आप इनको लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं क्योंकि ये भी टीम के टॉप ऑर्डर पे खेलते हुए नजर आएंगे। ए सुलेरे भी बेस्ट पिक रहेगा BOB के टीम की तरफ से, ये भी आपके लिए एक अच्छे बल्लेबाज साबित हो सकता है। देखो बाकी का रिकॉर्ड उतना कुछ खास है नहीं, यहाँ आपके लिए एक दोस्तों यहाँ पे डिफरेंशियल पिक के तौर पर एस अमीर अली के साथ आप ट्राई कर सकते हैं। ऑलराउंडर में अगर आप देखेंगे तो चार ऑलराउंडर को ट्राई कर रखा BOB के टीम की तरफ से, ये दोनों के दोनों बहुत अच्छे प्लेयर है दोस्तों, बैटिंग बॉलिंग दोनों करते हुए दिखेंगे। मैंने आपको रिकॉर्ड आपको दिखा रखा है। ए राजा को ट्राई करेंगे और ए कलीम को तो कैप्टनसी के लिए लेने वाले हैं, जैसे कि मैंने आपको कहा था टीम के टॉप ऑर्डर पर खेलते हैं, टीम के कैप्टन है दोस्तों, बॉलिंग भी चार ओवर करते हैं, तो ये आपके लिए बेस्ट पिक रहेगा दोस्तों एज ए कैप्टन। बॉलिंग में देखा जाए तीन बॉलर को मैंने लिया रहा, ले रहा है दोस्तों, बी शाह जो कि टीम के कंप्लीट चार ओवर गेंदबाजी करेंगे, एफ अली टीम के मेन गेंदबाज है दोस्तों, और डी मोहम्मद ये भी टीम के आपको कंप्लीट चार ओवर गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे। बाकी कैप्टनसी के रूप में ए कलीम बेस्ट रहेगा, वाइस कैप्टनसी के लिए मैं इनको अपने टीम में ट्राई कर रहा हूँ। बाकी इस टीम को सेव कर लो दोस्तों, लाइनअप का वेट करना, मैं इस मैच का फाइनल टीम आपको टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर दूंगा। बाकी मिलते हैं भाइयों नेक्स्ट वीडियो में, जय हिंद।